हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो दोस्तों, Cooking with Aastha channel में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि आप किस तरीके से घर पे आसानी से red chilli powder जो है वो घर पे बना सकते हैं। Red chilli powder बनाने के लिए घर पे सबसे पहले आपको सूखी मिर्च लेकर के आना होगा। आपके पास सूखी मिर्च होना चाहिए। इसको हम सारा दिन धूप के अंदर सूखने के लिए रख देंगे, क्योंकि इसमें थोड़ी सी जो नमी होती है जिसकी वजह से ये पाउडर जो है वो बहुत अच्छे से नहीं बन पाता है। तो इसलिए आपको तेज धूप में आपको सारा दिन इसको धूप में रखना है। इसके बाद आपको इसकी जो डंठल है उसको आपको निकाल करके अलग रख देना है और जो मिर्च है उसको आपको मिक्सर ग्राइंडर में डाल देना है। अगर आपके पास धूप में रखने का वक्त ना हो तो दूसरा तरीका ये है कि आप इसको गर्म कढ़ाई के अंदर आप इसको दो मिनट के लिए सेकेंगे। इससे क्या होगा कि जो मिर्च है उसको पीसने में भी आसानी होगी। अगर आप डायरेक्ट इसको पीसेंगे तो अच्छा सा पाउडर जो है वो नहीं बन पाएगा। तो या तो आप सारा दिन इसको धूप में रखें और या फिर अगर आपके पास धूप में रखने का वक्त नहीं है तो आप कढ़ाई को गर्म करके उसके अंदर कुछ देर के लिए इसको सेक सकते हैं। फिर उसके बाद आप इसके डंठल को निकाल करके मिक्सर ग्राइंडर में इसका पाउडर जो है वो आसानी से बना सकते हैं। दोस्तों, ये घर पे बनाया हुआ जो मिर्च का जो पाउडर है ये बहुत ही ज़्यादा तीखा होता है। मार्केट का जो red chilli powder होता है वो देखने में तो बहुत ही लाल और खूबसूरत नज़र आता है, मगर वो खाने में बहुत ज़्यादा तीखा नहीं होता है। हमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में जब भी हम सब्जी बनाते हैं तो उसमें हमें ज़्यादा लाल मिर्च जो है वो डालना पड़ता है जो हम मार्केट से लेके आते हैं उसे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा तीखा नहीं होता है। लेकिन जो घर पे बनाया हुआ लाल मिर्च का जो पाउडर है, अगर आप इसको थोड़ा सा भी डालेंगे तो सब्जी जो है वो बहुत ही ज़्यादा तीखी बन जाती है। तो इसीलिए कोशिश करें कि आप घर पे ही red chilli powder को बनाएं। आजकल जो red chilli powder जो मार्केट में मिलता है उसमें दोस्तों कलर भी मिला होता है, जो देखने में सिर्फ खूबसूरत होता है और खाने में हमारे हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा जो भी चीज़ें हैं आप उसको कोशिश करें कि आप घर पे ही बना सकें। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसको मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से पीस लिया है और इसका बहुत ही अच्छा पाउडर बन गया है। अब हम इसको एयर टाइट कंटेनर में पैक करके इसे रख देंगे और आपको जब भी ज़रूरत पड़े आप इसको घर में आसानी से यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन में जानकारी मिलती रहे। आप चाहे तो दोस्तों हमें Facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई वीडियो के साथ। शुक्रिया दोस्तों।